अस्सलामुअलैकुम। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सब बिल्कुल ठीक ही होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। हम आज बनाने वाले हैं बहुत ही मज़े का strawberry panna cotta. Strawberry panna cotta बनाने के लिए मैंने एक कप दूध लिया है, आधा कप मैंने व्हिपिंग क्रीम ली है। अगर आपके पास व्हिपिंग क्रीम नहीं है तो आप फ्रेश क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं। और ये वन फोर्थ कप मैंने शुगर ली है और फ्लेम को लो ही रखना है, हमें इसको बिल्कुल भी बॉईल नहीं करना है। हाफ़ टी स्पून वनीला एसेंस डालेंगे। लो फ्लेम पर हमें शुगर को मेल्ट कर लेना है और इसमें धुआं निकले इतना हमें इसको गर्म कर लेना है। उससे पहले अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। बेल आइकन को दबाने से मेरी आने वाली हर नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहेगी। तो ये देखिए, ये मैंने अगर अगर लिया है, इस चार ग्राम मैंने अगर अगर लिया है। इसको मैंने गर्म पानी में पाँच मिनट के लिए भिगो कर रखा था, सोक करके। तो ये इस फॉर्म में आ गया है। अब इसको लो फ्लेम पर हम पका लेंगे जब तक ये लिक्विड ही फॉर्म में नहीं आ जाता। हम विदाउट gelatin इसको बनाने वाले हैं। अगर आपके पास gelatin है तो आप गर्म पानी में gelatin डाल दीजिए टू टीस्पून और मेल्ट करके उसको यूज़ कर लीजिए। तो ये देखिए लिक्विड फॉर्म में ये आ चुका है। अब गैस को हम बंद कर देंगे और आधी क्वांटिटी हम इसमें डाल देंगे, यानी चार ग्राम हमने अगर अगर लिया था तो दो ग्राम हम अभी इसमें डालेंगे और दो ग्राम मैंने बचा लिया है। और इसको हमें मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया है। जल्दी जल्दी आपको मिक्स कर लेना है इसको, वरना ये जमना शुरू हो जाएगा। मैंने ग्लास ले लिए हैं। ग्लास को मैंने इस तरीके से कटोरी में थोड़ा सा, मैं इसमें दो कलर के शेड देने वाली हूँ, स्ट्रॉबेरी और ये वाइट जो मिक्सचर बनाया है हमने। तो इस तरीके से मैंने क्रॉस कर लिए हैं ग्लास को और उसमें सबसे पहले जो हमने वाइट वाला मिक्सचर बनाया है मिल्क का, वो हम इसमें डाल देंगे।
अगर आपको ऐसी लेयर नहीं लगानी है तो आप सिंपल से सीधा ग्लास रख लीजिए और पहले वाइट की लेयर लगा लीजिए, उसके बाद में भी आप स्ट्रॉबेरी की लेयर लगा सकते हैं। जैसा आपको इजी लगता है और पसंद है आप वैसा कर सकते हैं। तो इसको हम तीन घंटों के लिए फ्रिज में रख देंगे सेट होने के लिए। ये मैंने स्ट्रॉबेरी ली है, ये 300 ग्राम स्ट्रॉबेरी है। इसको मैंने कट कर लिया है पीसेस में, इसको हम पैन में डाल देंगे। और वन फोर्थ कप हम इसमें शुगर डालेंगे। मेरी स्ट्रॉबेरी ज़्यादा खट्टी नहीं है, इसलिए मैंने वन फोर्थ कप शुगर डाली है। अगर आपकी ज़्यादा खट्टी है तो आप शुगर बढ़ा दीजिए। और पाव कप मैंने इसमें पानी डाला है, यानी वन टेबल स्पून पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। लो फ्लेम पर हम इसको कुक करेंगे। ये देखिए हमने पानी कितना कम डाला था, ये स्ट्रॉबेरी का जूस रिलीज़ हुआ है। ज़्यादा नहीं पकाएंगे, जब स्ट्रॉबेरी अपना पानी रिलीज़ कर देगी उसके बाद में गैस को बंद कर देंगे और स्ट्रॉबेरी को जार में डाल के ग्राइंड कर लेना है हमें। बहुत ही इजी है इसको बनाना और ये इतना मज़े का डिज़र्ट होता है, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए प्योरी बना ली है मैंने स्ट्रॉबेरी की। इसको आप छान ले छन्नी से, क्योंकि ये देखिए इसमें जो ये बीज होते हैं ना, वरना ये आपके मुंह में आएंगे तो ज़रा भी टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा पेना कोटा का। तो इस तरीके से छान लीजिए। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ प्यूरी बन चुकी है स्ट्रॉबेरी की हमारी। और जो हमने दो ग्राम अगर अगर बचा कर रखा था वो हम हम इसमें डाल देंगे। ये थोड़ा ठंडा हो गया था अगर अगर तो ठंडा होने की वजह से जम जाता है, तो उसको आप फिर से गर्म कर लीजिए लो फ्लेम पर। तो ये देखिए तीन घंटों के बाद माशाल्लाह बहुत ही अच्छे तरीके से ये जम कर रेडी है। अब हमने जो स्ट्रॉबेरी की प्यूरी बनाई थी वो हम इसमें डाल देंगे। तो ये देखिए इस कितना ब्यूटीफुल लग रहा है इसका लुक। तो अब हम इसको भी तीन घंटे के लिए रख देंगे सेट होने के लिए फ्रिज में।
तो ये देखिए, तीन घंटे हो चुके हैं, हमारी स्ट्रॉबेरी भी बिल्कुल सेट हो गई है बहुत ही अच्छे तरीके से। हम थोड़ा स्ट्रॉबेरी से गार्निशिंग कर लेते हैं इसके ऊपर। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करना ना भूलें और मेरी रेसिपीज़ को ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना ब्यूटीफुल और कितना अमेजिंग हमारा Strawberry desert Panna cotta बनकर रेडी हुआ है। खाने में जितना ही लुक वाइज अच्छा लग रहा है, खाने में उतना ही टेस्टी और यम्मी है। सो ब्यूटीफुल, बहुत ही अच्छा लुक आया है इसका।